जाही सी बात है ये वीडियो देखकर आप हैरान हो रहे होंगे आप सोचे होंगे या आखिर आली जनाब आजम खान पुलिस से क्यों भीड़े जा रहे हैं तो जनाब इसके पीछे भी एक पुक्ता वज़ा है उत वज़ा की बारे में हम आपको आगे बताएंगे रेकिन उससे पहले आप ये जान लीजिए कि आजम खान ने गाली से उतरते ही तंज भरी अंदाज में पुलिस वालों से क्या कहा नवशकार मैं हूं मुहम्मद आसिफ दुलार और आप देख रहे हैं निउस टाइम नीशन एक वक्त था जब आजम खान रास्ते से गुजरते थे तो पुलिस फोर्स चौकनना हो जाती थी एक लंबा चौड़ा काफिला उनके साथ चलता था पुलिस वाले सेलूट मारते थे वक्त बदला निजाम बदला और बदल गई आजम खान की किस्बत और उसी का नतीजा है कि चेकिंग के नाम पर आजम खान की गारी को रोक लिया गया दरासल पूर मंतरी आजम खान अपने घर से दफ्तर की तरफ जा रहे थे तब ही रास्ते में नगर कोतवाली बापु मौल के पास उनकी कार को रोक लिया गया जिसके बाद आजम खान का गुस्सा सात्वें आस्मान पर पहुँच गया आजम खान गारी से उतरते ही सियो सिटी अनुच चौधरी पर हावी होने लगे आजम खान नाराजगी जाहिर करते हुए सियो अनुच चौधरी से कहा कि आप सियो सिटी है सपा ने ही आपको और्गनाइज किया था हमारा एहसान याद नहीं आपको इस बाद अनुच चौधरी ने कहा एहसान कैसा हम पहलवान थे अर्जुन अवार्ड लेकर आए थे एहसान की क्या बात है इतना ही नहीं आदम खान यहीं चुप नहीं हुए आदम खान ने कहा मैं तो कह रहा हूँ कि हम लोग अपने बड़ों का एहसान याद रखते हैं आपको तो मैंने बहुत सुन्दर कहा है जब सियो सिटी नो चौधी ने चौधी ने आजम खान से पूछा कि हमसे आपको क्या नाराजगी हो गई आप हमसे क्यों आराज हैं? हमने क्या किया? तो उन्होंने कहा कि आपके कारणा में तो मेरे मोबाइल में हैं. इस वक्ते वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है. आजम खान ने अपने बिलकुल पुराने अंदाज में तंजबरे लहजे में पुलिस वालों पर हावी होने की कोशिश की. इस वीडियो के वाइरल होने के साथ ही कुछ लोग आजम खान के सपोर्ट में उतर आ अगर आप हमारी ख़बर फेस्बुक पर देख रहें तो उसको लाइक और फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर देख रहें तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं. नबश्कार.